हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल Cook Veg Food में स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मेथी मटर मलाई। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस ये recipe है। सर्दियाँ ख़त्म हो उससे पहले एक बार ज़रूर बनाकर आप ट्राई कीजिएगा, बहुत ही पसंद आएगी मेथी मटर मलाई। तो चलिए अब बनाते हैं अपनी टेस्टी सी recipe. इसके लिए ले लेंगे हम 250 ग्राम मेथी। हमें मेथी के सिर्फ पत्ते लेना है, डंडियाँ नहीं लेना है। इसको अच्छे से कट करके हमें धो लेना है। ये देखिए बढ़िया से हमने कट कर ली है मेथी को। अब इसमें हम डालेंगे गर्म पानी। गर्म पानी में हमने एक चम्मच नमक डाला है और उसके बाद ही हम इस तरह से इसमें डाल देंगे, जिससे कि जो कड़वाहट होगी मेथी की वो पूरी निकल जाएगी। इस तरह से इसको हमें बॉईल नहीं करना है, सिर्फ गर्म पानी में एक मिनट के लिए इसी तरह से रखना है और ड्रेन कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हम निकाल लेंगे और इसका पानी पूरा निकाल देंगे। अब लेंगे कढ़ाई, इसमें डालेंगे दो छोटा चम्मच ऑयल। ऑयल गर्म हो जाए तब डालेंगे इसमें थोड़े से गर्म मसाले, एक तेज़पत्ता, थोड़ी सी दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग और थोड़ा सा जीरा। मसाले अच्छे से भुन जाएं फिर इसके बाद डालेंगे हम दो मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज। इसको रफली चॉप कर लिया है हमने। इस तरह से हम इसको बढ़िया से भून लेंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर बढ़िया से प्याज को भूनेंगे। ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी बढ़िया से भून लेंगे। मेथी मटर मलाई बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होती है। अब इसमें हम डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च। इसको हमने बीच से चीरा लगा करके इस तरह से डाला है। इसको भी 10 से 15 सेकंड इसी तरह चला लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे कुछ मसाले। यहाँ पर हम ले लेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच ले लेंगे हल्दी पाउडर और दो छोटा चम्मच ले लेंगे हम धनिया पाउडर और एक चम्मच डालेंगे हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च। इससे बहुत बढ़िया कलर आता है। मसाले डालते समय फ्लेम को स्लो रखें। इस तरह से स्लो फ्लेम पर 30 से 40 सेकंड भून लें। उसके बाद डाल देंगे दो टमाटर की प्यूरी और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले में हम पानी नहीं डालेंगे, टमाटर की प्यूरी में ही मसालों को अच्छे से भूनेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग मिलाएंगे इसमें हम नमक। हमने यहाँ पर दो छोटा चम्मच नमक मिलाया है। इसको अब चला लेंगे, बढ़िया से मसाले को भून लेंगे स्लो फ्लेम पर। जितना स्लो फ्लेम पर मसाला भुनेगा उतना बढ़िया टेस्ट आएगा। ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुनने लगा है, कढ़ाई छोड़ने लगा है। इसको बढ़िया से इसी तरह से भूनेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम एक बाउल के करीब मटर। ये ताज़ी हरी मटर हमने यहाँ पर ली है। इस समय मेथी और मटर का सीज़न है तो ज़रूर बनाकर ये ट्राई कीजिएगा, recipe बहुत ही बढ़िया लगेगी। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम मेथी। मेथी का हमने पानी अच्छे से निकाल दिया है। और जब आप इस तरह से मेथी मटर मलाई बनाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है, बिल्कुल भी कड़वाएगी नहीं मेथी। इसको बढ़िया से हम मिक्स कर लेंगे।
और इसको दो मिनट तक इसी तरह हमें मसाले में भून लेना है। ये देखिए दो मिनट बढ़िया से हमने इसको भून लिया है स्लो फ्लेम पर। अब इसमें ऐड करेंगे आधा कटोरी फ्रेश मलाई। हमने घर की मलाई का यूज़ किया है इसमें। इसको अच्छे से फेंट के डाला है। अब इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। इस तरह से बनाई हुई मेथी मटर मलाई बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और सबको बहुत पसंद आती है। और इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब इसमें ऐड करेंगे हम एक कप के करीब दूध। आप चाहें तो पानी का यूज़ कर सकते हैं, पर हमने यहाँ पर दूध का यूज़ किया है इसकी ग्रेवी के लिए। इसको अच्छे चला लेंगे और फ्लेम को हमें यहाँ पर स्लो रखना है और इसको ढक करके हमें दस मिनट के लिए अच्छे से पकने देना है। और दस मिनट के बाद हम देखेंगे, ये देखिए कितने बढ़िया से हमारी मेथी मटर मलाई बनकर तैयार हो गई है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम थोड़ा सा गरम मसाला, चौथाई चम्मच के करीब। इसको हम लास्ट में ऐड करेंगे जिससे कि इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आए। और इसको बढ़िया से कर लेंगे मिक्स और लास्ट में ऐड कर देंगे कटा हुआ हरा धनिया। इससे भी बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। इसको भी मिक्स कर लेंगे और गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब करेंगे प्लेटिंग। और ये देखिए कितनी बढ़िया मेथी मटर मलाई बनकर तैयार हुई है। एकदम टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी बनकर तैयार हुई है हमारी। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.